Hey guys, welcome back to the channel. आज हम डिस्कस करने वाले हैं topic number 6, capitals and courts. आज के वीडियो में हम मुगल एम्पायर की जितनी भी कैपिटल्स रही उनके बारे में जानेंगे। सो, वीडियो में लास्ट तक बने रहना। अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देख लेते हैं तो आपको मुगल एम्पायर की जितनी भी कैपिटल्स रही उनमें आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। सो लेट्स स्टार्ट। आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। Heart of Mughal empire, capital city. जो मुगल एम्पायर था उसका हार्ट था उसकी कैपिटल सिटी। उसकी कैपिटल सिटी को उसका हार्ट माना जाता था। देन बाबर। अब इस वीडियो में हम जो उनकी कैपिटल्स थी उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सो, जो कितने एम्परर्स आए, उन्होंने कौन सी कैपिटल को कैप्चर किया, इस वीडियो में हम जानेंगे। जिसमें सबसे पहले एम्परर आते हैं Babur. Babur took over Lodi capital of Agra. So जो बाबर थे उन्होंने सबसे अपनी पहली कैपिटल कौन सी बनाई? आगरा, जो कि किसकी थी पहले? इब्राहिम लोडी की कैपिटल थी। फिर इन्होंने उसको कैप्चर कर लिया और अपनी कैपिटल बना ली। यहाँ पर मैंने ईयर वाइज कैपिटल मेंशन की है कि पहले कैपिटल 1560 में कौन सी थी, 1570s में कौन सी थी, जिससे आपको इजी वे में समझ में आ जाएगा। देन 1560 की बात करते हैं। जब बाबर ने लोडी कैपिटल को कैप्चर कर लिया तो उसके बाद अकबर आए, उन्होंने सबसे पहले आगरा फोर्ट बनाया आगरा के अंदर, जो कि किससे बना हुआ था? रेड सैंडस्टोन से। एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। देन 1570s की बात करते हैं। जो अकबर थे उन्होंने अपनी कैपिटल को शिफ्ट किया कहाँ पर? न्यू कैपिटल फतेहपुर सिकरी में उन्होंने अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर दिया। देन इधर आते हैं, जो फतेहपुर सिकरी जो उन्होंने कैपिटल बनाई अपनी, वो डायरेक्ट रोड टू अजमेर, मतलब कि अजमेर रोड के ऊपर थी। और साथ ही में वहाँ पर दरगाह थी किसकी? शेख मुइनुद्दीन चिश्ती की, जो कि एक पॉपुलर पिलग्रिमेज सेंटर बन गया था। देन अकबर ने उ-, उसी टाइम पीरियड पर वाइट मार्बल टोम बनाया, किसके लिए? शेख सलीम चिश्ती के लिए, जो कि एक सूफी सेंट थे, उनके लिए वाइट मार्बल टोम बनाया। देन बुलंद दरवाज़ा बनाया अकबर ने। क्यों बनाया? क्योंकि मुगल विक्ट्री इन गुजरात, उनकी विक्ट्री हो गई थी गुजरात के अंदर, वो जीत गए थे जंग, इसलिए उन्होंने एक बुलंद दरवाज़ा बनाया उसकी खुशी में। देन 1585 के अंदर, 1585 की बात करता है तो मैंने यहाँ पर लिख ही दिया है कैपिटल कहाँ हुई, लाहौर के अंदर शिफ्ट हो गई। किसका टाइम पीरियड चल रहा है? ये अकबर का टाइम पीरियड चल रहा है। तो इन्होंने लाहौर के अंदर अपनी कैपिटल को शिफ्ट किया। उसके पीछे रीज़न ये था कि जो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंट था, नॉर्थ वेस्ट एरिया था, पाकिस्तान वाला, अफगानिस्तान वाला, तो वहाँ पर थोड़ी टेंशन चल रही थी, तो इसलिए अकबर वहाँ पर शिफ्ट हो गए कि जिससे क्या होगा कि वहाँ पर आसानी से वो कंट्रोल कर सकेंगे। तो वो 13 ईयर्स तक वहाँ पर रहे, उनकी कैपिटल लाहौर के अंदर रही, थर्टीन ईयर्स तक वो वहाँ पर मैनेज करते रहे। देन बात करते हैं शाहजहाँ की। शाहजहाँ का एक पॉइंट याद रखना कि शाहजहाँ को बिल्डिंग्स बनाने का बहुत ही बोल सकते हैं पैशन था, एक बिल्डिंग्स बनाने का पैशन था। एक्यूमुलेटेड इनफ मनी, सो जो जैसे कि अकबर, अकबर ने अपने टाइम पीरियड पर मुगल एम्पायर को रिचेस्ट किंगडम बना लिया था, तो उसकी वजह से इनफ मनी एक्यूमुलेट हो गई थी, शाहजहाँ को कोई परेशानी नहीं आई, उनकी ट्रेजरी भरी हुई थी। To indulge his passion for building, तो इनका पैशन था बिल्डिंग का, उसको इन्होंने पूरा किया, बिल्डिंग्स बनाई बहुत सारी। तो जो बिल्डिंग एक्टिविटी होती थी उस टाइम पर, तो वो किस साइन को, किस चीज़ को सिंबलाइज करते थे? डायनेस्टिक पावर को, कि एम्पायर की पावर कितनी है, उसके पास वेल्थ है जब भी तो बना रहे हैं बिल्डिंग्स, और साथ में प्रेस्टीज, ऑनर, रेस्पेक्ट सिंबलाइज करती थी बिल्डिंग्स एक्टिविटी। देन 1648 के अंदर, यहाँ पर भी मेंशन कर दिया अलग से, शाहजहानाबाद के अंदर शिफ्ट हुई। जो कोर्ट था उनका पूरा, उनकी आर्मी, उनके हाउस होल्ड सब आगरा से शिफ्ट हो गए। कहाँ पर? Old residential city of Delhi, जो कि इस टाइम पर ओल्ड दिल्ली है। तो उन्होंने शिफ्ट करके कहाँ पर लाए कैपिटल को? शाहजहानाबाद। एक नई कैपिटल बनी ये, बिल्कुल ही ट्रांसफॉर्म होकर नई सिटी बनी। और वहाँ पर उस टाइम पर और पहले से क्या क्या चीज़ें थी? रेड फोर्ट, लाल किला, Jama Masjid and tree lined esplanade with bazaar, जो कि है चांदनी चौक। चांदनी चौक टू चाइना तो मूवी देखी होगी आपने, हाँ। तो जो चांदनी चौक बाज़ार है वो वहाँ पर था, जो कि इसमें बताया कि ट्री लाइंड एस्प्लेनेड, मतलब एस्प्लेनेड मतलब होता है ओपन स्पेस, खुली जगह है, जो कि बाज़ार था Chandni Chowk. Then Shahjahan's new city was a formal vision of grand monarchy. जो शाहजहाँ की जो न्यू सिटी थी शाहजहानाबाद, वो सिंबलाइज करती थी ग्रैंड मोनार्की को, मतलब एक ग्रेट रूलर की पावर को सिंबलाइज करती थी। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन प्रेस कर देना, और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरी न्यू वीडियोस अपलोड होगी वो आपके पास इंस्टेंट पहुंच जाएगी।